तो 22 तारीख को नवंबर में अभी कोर्ट में सुनवाई होनी थी आपकी एज रिलैक्सेशन वाले मामले को लेकर के, और उसमें बच्चे बढ़ चढ़ के प्रयास कर रहे थे। एक बच्चा जो उसमें मुख्य याची संभवतः है वो बिजनौर का लड़का है, उससे मेरी बात भी हुई थी और उन्हीं के कहने पर आप सबके लिए एक वीडियो भी मेरे द्वारा बनाई गई थी, जिससे कि आप लोग जितने भी लोग एज रिलैक्सेशन के लिए मांग कर रहे हैं या कुछ भी बात है वो सब साथ आकर के प्रयास कर सकें, क्योंकि प्रयास ही करना हम सबके आपके बस में है, बाकी तो कोई भी बात हमारे आपके बस में नहीं है। तो 22 तारीख को एक सुनवाई थी जिस पर कि बहुत ज्यादा डिपेंड करता था कि आपकी भर्ती का क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, क्योंकि भर्ती ने बहुत बुरी तरह से निराश कर दिया है, घोर निराशा चारों तरफ UP Police भर्ती के संबंध में फैल गई है। तो आज आज 26 तारीख आपकी हो गई है। 22 तारीख के संबंध में आप में से लगातार बच्चे पूछ रहे थे कि उसका 22 तारीख में सुनवाई हुई, उसमें क्या फैसला हुआ, छूट मिली कि नहीं मिली, क्या हुआ क्या नहीं हुआ। तो उसके संदर्भ में पहले तो देखो सीधी सीधी बात यह है कि जानकारी पहले ठीक ठाक निकल के नहीं आ रही थी। अब उसके बारे में मैं आपको अभी बताने का इसमें प्रयास करूंगा। साथ में एज में छूट वाला जो मामला है ना, ये अपना में बहुत ज्यादा गंभीर है। और जो भर्ती है, ये माना जा रहा था कि भाई 22 तारीख के बाद कुछ रिजल्ट निकल के आएगा तो हमारी भर्ती यहाँ पर देखने के लिए मिलेगी या कोई भी बात होगी उसमें। पर मैं आपको सीधे सीधे बताता हूं, अभी जो मैंने पता किया है, जहां तक एक दो लोगों को मैंने कॉल किया जो कोर्ट केस से संबंधित थे, उन लोगों के माध्यम से ये बात मुझे पता लगी है, ठीक है, पूरी तरह से प्रामाणिक तो नहीं है क्योंकि उन्होंने भी बात बोली है कि अभी उतनी अच्छी जानकारी नहीं है, पर क्योंकि यूपी यूपी का जो ये पुलिस का एज रिलैक्सेशन वाला मामला आपका चल रहा था, ये हाई कोर्ट में चल रहा है। हाई कोर्ट में ना नंबर बहुत लंबे लंबे मिलते हैं, तो उसमें क्या हुआ कि सुनवाई नहीं हो पाई, ऐसा उन्होंने कहा। ये ये बात प्रामाणिक कितनी है ये उसी बात पर डिपेंड करता है, क्योंकि अगर आप एक चीज यहाँ पे सुनो, अगर यहाँ पर आपकी सुनवाई हो गई होती है ना, तो सुनवाई हो गई होती तो दो चीज निकल के आती, या तो आपको मतलब छूट निकल के आती कि भाई छूट उसमें हमको मिल गई है, या निकल के आता छूट नहीं मिली है, ये बात निकल करके आती। या दूसरी बात है कि भाई रिट जो है वो निरस्त कर दी गई है, तो रिट जो है वो निरस्त करने की कहीं से कोई सूचना नहीं है, और छूट मिल जाती तो आपको पता है उसी दिन आपका हल्ला हो जाता। तो अभी तक ये दोनों ही बातें सामने नहीं है। और जो बात निकल करके आ रही है कि भाई आ, उसमें है ना अभी आ, नंबर जो था वो थोड़ा पीछे था, तो सुनवाई ठीक से अभी उसमें नहीं हो पाई। ये बात अब कितनी प्रामाणिक है पता लगेगा, अभी हो सकता है आगे भी डिटेल की जानकारी मतलब निकालने की कोशिश करेंगे, ज्यादा जानकारी निकालने की कोशिश करेंगे। बट एक बात यह है कि जो भर्ती है ना, इसके जो आसार हैं वो बहुत मुश्किल से दिखाई दे रहे हैं। आप देखो, एक तरफ तो एसएससी है जो लगातार दिल्ली पुलिस का एग्जाम करा रही है, जीडी का एग्जाम एक मतलब फॉर्म निकाल दिए, और उसके बाद आप ये देखो कि अगली जीडी की का नोटिफिकेशन डेट आपकी निकली रखी है। तो अभी फिलहाल तो मैं आप लोगों को इतना ही कहना चाहूंगा कि भाई आप लोग निराश मत हो। जिन लोगों की एज है UP Police Constable की और वो केवल UP Police Constable में ही जाना चाहते हैं, तो भाई आप लोग तो भाई पढ़ते रहिए, इतना ही कर सकते हैं आप। साथ में कोई ना कोई आप काम शुरू कर लीजिए, ठीक है, कोई ना कोई आप मतलब ऐसा काम कर लीजिए जिससे आपकी जेब में दो रुपए आते रहे, है ना। आप पार्ट टाइम कुछ काम कर सकते हैं, पार्ट टाइम कुछ भी कर सकते हैं, आप जॉब टाइप कर सकते हैं। आप अगर पांच छह पांच छह घंटा भी पढ़ाई के लिए निकालते रहेंगे और बाकी अपना काम करते रहेंगे तो आपका काम आराम से चलता रहेगा और आपको नेगेटिविटी भी बहुत ज्यादा नहीं आएगी, आपको चीजें परेशान भी बहुत ज्यादा नहीं करेंगी। यदि आपको सोचना है, आप सोचे बैठे हैं कि नौकरी चाहिए ही है, और भाई अगर आपकी ओवर एज हो रही है, एक बात मैं आपको बता देता हूं, कड़वी सच्चाई आपको बता देता हूं कि एज का जो मामला है उसमें जो चांसेस हैं वो बहुत कम है, क्योंकि ये बात जो UP Police है, मतलब जो UP Police के संदर्भ में भर्ती बोर्ड है या सरकार है, उनका जो रुख है ना पिछले कुछ टाइम से, साल दो साल से यूपीएसआई के टाइम से ही, वो एज रिलैक्सेशन देने का नहीं है, ठीक है। अब उम्मीद है कि भाई ये इतना लेट हो रहा है, डिले हो रहा है, तो एक साल की छूट दे दें अपनी तरफ से, बट वो कोर्ट की तो बिल्कुल नहीं मानने वाले, कोर्ट को तो सुन ही नहीं रहे हैं वो बिल्कुल भी। तो आप इन चीजों के लिए मेंटली प्रिपेयर रहें, क्योंकि अगर आप आ, सोचे बैठे कि भाई चार साल की छूट मिलेगी, तीन साल की छूट मिलेगी, तो मैं सच बताता हूं मुझे बिल्कुल नहीं लगता कि तीन साल की छूट देंगे। और आप लोग ये बात, आप में से काफी सारे लोग मुझे कहेंगे अभी ये बात कि सर आप तीन साल छूट की बात नहीं कर रहे हो। भाई मेरे बात करने से कुछ नहीं होता भाई, मैं भी आप ही के जैसा हूं। बस एक बात यह कि आप लोग मुझे देख रहे हो, आप लोग मुझे प्यार देते हो, क्योंकि प्रयास जितने हो सकते थे आपको पता है मैंने करके देख लिए, ट्विटर कैंपेन चला लिया, सारे काम मैंने करके देख लिए। अब मेरे बस की ये बात नहीं है दोस्त, ठीक है। और कोर्ट इत्यादि की मुझे जानकारी नहीं है, कोर्ट में मामला गया हुआ है। कोर्ट में जब पिछला हलफनामा सरकार ने दायर किया था इसी वाले मामले में, तो क्या हुआ था आपका, सरकार ने बोल दिया था कि हम छूट नहीं देने वाले भाई, ठीक है। उन्होंने बोला कि हमने जेल वार्डर की भर्ती करवाई, हमने ये भर्ती करवाई। वो 2018 नोटिफिकेशन के टाइम से नहीं देख रहे हैं, वो देख रहे हैं कब, वो देख रहे हैं कि भाई उन्होंने ज्वाइनिंग कब तक दी, उसको काउंट कर रहे हैं। तो बस अभी क्या ही कहा जा सकता है, अभी कोई बहुत ज्यादा सटीक अपडेट नहीं थी, इसलिए मैं वीडियो बनाना जरूरी नहीं समझ रहा था। बट आप में से काफी सारे लोगों ने बार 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 कमेंट किया, पूछा, तो मुझे लगा कि आपको एक छोटी सी वीडियो में जानकारी दे देनी चाहिए। बाकी आप एसएससी जीडी की तैयारी में अपने आप को अब लगाइए, क्योंकि तीन महीने बाद एग्जाम है और अच्छी खासी वैकेंसी है, वैकेंसीज बढ़ भी जाएंगी। तो इसी आ, अच्छी एक आशा के साथ आप लोग बढ़िए, नेगेटिविटी को दूर करिए, पॉजिटिविटी को लाइए और अपने जीवन को अच्छा बनाने के लिए तरफ प्रयास करिए। बस ये सोचिए कि जॉब कहां से लग जाए, दो रुपए आने का इंतजाम कहां से हो जाए। तो इसी बात के साथ आप देख रहे थे Ram Ji Ki Pathshala, मैं हूं राम भारद्वाज। जय हिंद, जय भारत।